करेले की टेस्टी सब्जी बनाने के लिए हमने एक किलो करेले ले लिए हैं और इसको हमने साफ पानी से धो लिया है और छोटे छोटे टुकड़े बनाकर हम इसको काट लेंगे, काट कर बिल्कुल रेडी कर लेंगे। अब हम गैस पर एक बर्तन रखेंगे, लोहे की कढ़ाई में ही हम इस सब्जी को बनाएंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर डालेंगे डेढ़ चम्मच के करीब खड़ा धनिया, सौंफ हम एक चम्मच डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे कलौंजी और डेढ़ चम्मच हम डालेंगे मेथी दाना और इन मसालों को हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। ये स्पेशल करेला मसाला है दोस्तों, इसी तरह से करेले मसाले बनाए जाते हैं और इससे करेले की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है। तो दो से तीन मिनट हम इसको चलाते रहेंगे लगातार और इसको हम भून लेंगे। इसको हमें जलाना नहीं है, बस हल्का हल्का सा इसका कलर चेंज हो जाएगा तब तक हम इसको भूनेंगे। इसमें बहुत अच्छी सी खुशबू आने शुरू हो जाए तब आप गैस को बंद कर लीजिएगा। और ये जो मसाले हम भून रहे हैं इनको हम पीस कर तैयार करेंगे। मिक्सी जार में हम इसको पीसेंगे। आप चाहें तो इसको सिलबट्टे पर भी पीस कर रेडी कर सकती हैं। तो ये मसाले हमारे लगभग पूरी तरह से पक चुके हैं और अब हम ये मसाले निकाल लेंगे, नीचे उतार कर ठंडा करेंगे, उसके बाद हम पीस लेंगे। यही कढ़ाई हम दोबारा से रखेंगे गैस पर और इसमें हम डाल देंगे सरसों का तेल। यहाँ पर हमने दो बड़े चम्मच सरसों का तेल लिया है और जब तेल हमारा गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज। यहाँ पर हमने दो बड़े प्याज लिए हैं और इनके लंबे लंबे से हमने पीस बनाकर तैयार कर लिए हैं। इनको हम भून लेंगे। जब ये गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तब तक हमें इसे भूनते जाना है। जब ये प्याज हमारे अच्छे से पक जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए करेले और करेले डालकर हम इसको चला देंगे, अच्छे से चला देंगे, ऊपर नीचे तक अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि प्याज और तेल हमारा पूरे मसालों में अच्छे से आ जाए। इस तरह से करेला आप बनाएंगे तो आपके करेले बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे। आप चाहें तो इसको अरहर की दाल के साथ खाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। वैसे आप इसको पराठे के साथ भी खा सकते हैं, किसी भी सब्जी के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। इस पर हम एक प्लेट ढक देंगे। डेढ़ मिनट के बाद हम इस प्लेट को उठा लेंगे और इसको हम चलाएंगे नहीं। सबसे पहले हम इसमें मसाले डालेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर डाल दिया है हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच भर के हमने हल्दी डाली है। और अब हम स्वादानुसार नमक डालेंगे तो डेढ़ चम्मच के करीब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हम इसमें जो भी मसाले पीस कर रेडी किए थे, मेथी, सौंफ और कलौंजी और जो हमारा था धनिया पाउडर, वो सारा जो मसाला हमने भून कर रेडी किया था इसको हम पीस कर तैयार कर चुके हैं। और दो चम्मच हमने ये मसाले भी इसमें ऐड कर दिए हैं। अब हम इसको अच्छे से चला देंगे। चलाने के बाद ऊपर से हम फिर से प्लेट लगा देंगे और दो मिनट तक हम इन करेलों को अच्छे से पकने देंगे। बहुत ही स्लो फ्लेम पर हम करेले की सब्जी को बनाएंगे। तेज़ आंच पर ये करेले हमारे जल सकते हैं, तो इस पर हम फिर से ढक्कन लगा देंगे। दो मिनट के बाद हम ढक्कन को फिर से हटाएंगे और फिर से हम इसको एक बार चलाएंगे। आप इसमें चाहें तो जो हमारी कली वाली खटाई होती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं और चाहें तो पीसी खटाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, इससे कड़वापन नहीं आएगा। तो यहाँ पर हम पीसी खटाई डालेंगे। दो चम्मच हम इसमें पीसी खटाई डाल देंगे। एक चम्मच हमने डाल दिया है और इसको चला देंगे। दोबारा से फिर हम एक चम्मच खटाई और डालेंगे, क्योंकि ये करेले हमने नमक में नहीं रखे हैं तो थोड़ा कड़वे लग सकते हैं, इसलिए हम इसमें खटाई थोड़ा ज़्यादा डाल देंगे तो इसका कड़वापन बिल्कुल निकल जाएगा। इसको हमने एक बार फिर से चला दिया है और इसके बाद फिर से हम इस पर प्लेट लगा देंगे। दो मिनट के बाद हम फिर से प्लेट को हटाएंगे और ये जो हमारे करेले हैं इनको हम अच्छे से चला देंगे, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर की तरफ हम कर देंगे ताकि बराबर चारों तरफ से हमारे करेले पक जाएं। अब हम इस पर ढक्कन नहीं लगाएंगे, ये करेले हम खुले ही पकाने वाले हैं। लगभग दो से तीन मिनट हम स्लो फ्लेम पर इन करेलों को खुला ही पकाएंगे। दोस्तों, ये करेले की सब्जी हमारी बनकर तैयार है। आप चाहें तो इसको और भी ज़्यादा सूखा सूखा सा कर सकते हैं, लेकिन हमारे लिए ये परफेक्ट है। इससे ज़्यादा हम अब नहीं पकाएंगे। दोस्तों, ये शुगर पेशेंट के लिए बहुत ही बढ़िया होते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज़ है उनके ज़रूर आप उनको खिलाइए।